दोस्तों यार पहले आप देख लो, मेरे पास अलग अलग बैंक्स के बहुत सारे क्रेडिट कार्ड्स हैं और अगर आपके पास भी क्रेडिट कार्ड है और आप अपने क्रेडिट कार्ड से अपने बैंक अकाउंट में पैसे को ट्रांसफर करना चाहते हैं तो गाइस ट्रस्ट मी आप इस वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिएगा। यहां पर मैं आपको एकदम नया तरीका बताने वाला हूं बिकॉज यहां पर आपको एक भी पैसा एक्स्ट्रा नहीं पे करना पड़ेगा। और सबसे कमाल की बात कि गाइस ये प्रोसेस ना मैंने पहले खुद फॉलो किया था और उसके बाद मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके जब तक मेरे बैंक अकाउंट में पैसे नहीं आए ना, तब तक गाइस मैं इस वीडियो को बनाने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं था बिकॉज आज के टाइम में बहुत सारी एप्लीकेशन भाई मार्केट में ऐसी भी है जिसके थ्रू बहुत सारे स्कैम भी होते हैं, फ्रॉड होते हैं। तो आपको हमेशा ना ऐसी ऐप का यूज करना है जो हमेशा ट्रस्टेबल हो। और एक बात और बता दूं कि कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, आपको जो एप्लीकेशन सही लगता है आप उसका यूज करो। बट गाइस इस वीडियो में जो ऐप बताने वाला हूं ना, अगर आपने वो फॉलो कर लिया तो भाई आपको ना मजा ही आने वाला है। और एक बात मैं आपको और बताना चाहूंगा, आपने कभी ना कभी एक कहावत जरूर सुनी होगी, बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा रुपया। तो भाई इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि 1976 में एक बहुत ही फेमस मूवी आई थी जो कि हमारे इंडियन सिनेमा की मूवी थी, हिंदी सिनेमा की। और सच बताऊं इसका मतलब ये हुआ कि भाई पैसे के मामले में ना आपको जरा सोच समझकर भरोसा करना चाहिए बिकॉज बहुत सारे फ्रॉड करने वाली ऐप भी है। अगर आप उनका यूज करते हो ना तो भाई कहीं ना कहीं ना आप अपने पैसे खो बैठोगे। इस बात का मैं आपको जो है पहले बता दे रहा हूं ताकि आपको कभी भी फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम ना आए, क्योंकि गाइस हमारा काम है आपको अच्छी जानकारी देना। इसलिए गाइस वीडियो को लाइक कर दो। और चलो भाई अब जानते हैं कि कौन सा प्रोसेस है जिसके थ्रू आप अपने क्रेडिट कार्ड से बैंक अकाउंट में एकदम फ्री में यहां पर पैसे को ट्रांसफर कर पाएंगे। आपको सबसे पहले जाना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और वहां पर मैं आपको housing app का लिंक दे दूंगा। जैसे आप लिंक पर क्लिक करेंगे ना, इस तरीके से ओपन हो जाएगी। अब आपको इसको अपने फोन पर सबसे पहले इंस्टॉल करना है, डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों इस ऐप को यूज करने से पहले आपको इस एप्लीकेशन के बारे में जानना बहुत जरूरी है। जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि आजकल मार्केट में ना बहुत सारी स्कैम करने वाली भी भाई एप्लीकेशन मौजूद है। तो यहां पर ना housing गाइस जो ऐप है ये बहुत बड़ी कंपनी की ऐप है। आपने सुना होगा रियल एस्टेट का नाम, जो कि बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाती कंपनी। तो भाई उन्होंने हाल ही में यहां पर ना कुछ फीचर अपनी एप्लीकेशन में ऐड किए हैं जो कि बहुत ही कमाल के लगे मुझे। तो आपको सबसे पहले इस ऐप को अपने जो है डाउनलोड कर लेना है फोन पर और उसके बाद करना ओपन। ओपन करते ही आपको कुछ परमिशन यहां पर अलाउ करनी होगी, तो आप इसको अलाउ कर देना। अब दोस्तों यहां पर इस कंपनी की ना बहुत सारी अलग अलग सर्विसेज है, तो जो हमारे काम की है वो है भाई पे ऑन क्रेडिट। तो आपको सिंपली यहां पर जो है क्लिक कर लेना है। अब आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुलकर आएगा। अब दोस्तों यहां पर आपको पेमेंट करने के बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि रेंटल पेमेंट का, आप रेंट भी पे कर सकते हैं। बट गाइस हमारे काम की यहां पर दो सर्विस है, एक है एजुकेशनल फीस और दूसरा है ट्यूशन फीस। बिकॉज अगर आप ना इसके अलावा अदर सर्विसेज का यूज करते हैं तो भाई वहां पर ना बहुत ज्यादा चार्जेस लगते हैं। इस बात का मैं आपको बता देता हूं। तो यहां पर हम जो है क्लिक कर लेते हैं भाई एजुकेशनल फीस पर। हालांकि आप ट्यूशन फीस का भी यूज कर सकते हैं। तो फिलहाल हम जो है एजुकेशनल फीस पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर अमाउंट पूछा जा रहा है कि आपको कितना पैसा अपने क्रेडिट कार्ड से बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना है। तो भाई हमें अभी जरूरत है थर्टी फाइव थाउजेंड की, यानी कि पैंतीस हजार की। लेकिन दोस्तों हो सकता है कि आपको कम या ज्यादा पैसा ट्रांसफर करना है, तो आपको जितनी भी जरूरत लगे आप अपने हिसाब से यहाँ पर जो है अमाउंट को एंटर कर लेना। और एक बात मैं आपको और बता दूं, कभी-कभी क्या होता है जैसे हमारे क्रेडिट कार्ड की लिमिट है पचास हजार रुपए, लेकिन हमारी जो क्रेडिट कार्ड की लिमिट सेट होती है ना वो होती है भाई बीस हजार रुपए की। तो आप उसको बढ़ा लेंगे। अब बढ़ाने कैसे है कि आपको जिस भी कंपनी का आप क्रेडिट कार्ड यूज कर रहे हैं ना उसके ऐप में आप जाएंगे और क्रेडिट कार्ड कंट्रोल में जाएंगे, तो वहां से आप जो है अपनी लिमिट को कम ज्यादा कर सकते हैं। बिकॉज अगर आप वहां पर अपनी लिमिट नहीं बढ़ाएंगे तो भाई आप अमाउंट ज्यादा नहीं निकाल पाएंगे। इस बात का आपको खासकर ध्यान रखना है। तो चलिए भाई हम यहाँ पर पैंतीस हजार एंटर कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर अमाउंट एंटर कर लिया है। अब नीचे आप देखो यहाँ पर लिखा हुआ साफ साफ hundred percent secure payment powered by Razorpay. दोस्तों रेजर पे ना एक प्लेटफॉर्म पोर्टल है जिसके थ्रू यहां पर पेमेंट की जाती है। और गाइज यहां पर ना बिल्कुल आपका पेमेंट बिल्कुल सिक्योर एंड सेफ है, बिकॉज मैं भाई जब खुद यहां पर ट्रांसफर कर रहा हूं तो कुछ सोच के ही कर रहा हूं, है ना। तो यहां पर अब हमें करना है नीचे से कंटिन्यू। अब दोस्तों आपको जिस भी अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करने हैं आप चाहे तो उनका यहां पर जो है डायरेक्टली अकाउंट नंबर को एंटर कर सकते हैं, चाहे तो यूपीआई आईडी को भी एंटर कर सकते हैं। यूपीआई आईडी दोस्तों जो भी आप यूज कर रहे हैं ना उस एप्लीकेशन में आपको होम पेज पर ही नजर आता है। जैसे आप देखिएगा अगर आप गूगल पे यूज करते हैं तो गूगल पे को ओपन करेंगे और सामने आपको होम पेज पर नजर आएगा आपका यूपीआई आईडी, तो आप इस यूपीआई आईडी को वहां पर एंटर कर लेना। अगर आप फोन पे का यूज करते हैं तो फोन पे में भी आपको होम पेज पर यहां पर नजर आएगा, आप इस यूपीआई आईडी का यूज कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप पेटीएम का यूज करते हैं तो पेटीएम का यूपीआई आईडी भी यहां पर आपको होम पेज पर मिल जाता है। तो आपको ये यूपीआई आईडी जो है अपना देख लेना है चेक करके, और उसके बाद यहां पर एंटर कर लेंगे। तो अभी हमने भाई अपना पेटीएम का यूपीआई आईडी को एंटर कर लिया है और हमारा ऑटोमेटिकली नाम भी आ चुका है, Naveen Singh Kalura पूरा का पूरा नाम आ चुका है। तो आपको इसको एक बार अच्छे से चेक करना है, वेरीफाई कर लेना है नाम को, बिकॉज अगर आप गलती करते हो ना भाई आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही है पेटीएम का हमारा यूपीआई आईडी। उसके बाद भाई हम नीचे से करेंगे कंटिन्यू। अब दोस्तों यहाँ पर बोला जा रहा है कि भाई आपको अपना मोबाइल नंबर को यहाँ पर एंटर कर लेना है, तो जो भी आपका मोबाइल नंबर है आप यहाँ पर एंटर कर लेंगे। उसके बाद आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, उसको आप एंटर कर लेना और यहाँ पर वेरीफाई कर लेना। उसके बाद दोस्तों आपके सामने एक और पेज खुलकर आएगा। अब यहाँ पर आपको अपना पूरा नाम एंटर करना है, जो भी आपका नाम है। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नाम एंटर करने के बाद नीचे आना है और यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा हैव एन इनवाइट कोड, आपको सिंपली ना यहाँ पर क्लिक करना है। अब दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको यहाँ पर जो है एक जो है इनवाइट कोड दे दूंगा। जैसे ही आप इनवाइट कोड को यहाँ पर एंटर करेंगे तो यहाँ पर गाइस आपको सिंपली अप्लाई पर क्लिक करना है। अब ध्यान रखना है हम अभी पैंतीस हजार ट्रांसफर कर रहे हैं तो दो सौ बयासी रुपए का हमें डायरेक्टली यहाँ पर डिस्काउंट मिल चुका है। तो अभी दिखा रहा है कि अभी हमें यहाँ पर जो है पे करना होगा चौंतीस हजार सात सौ अट्ठारह रुपए, ठीक है। तो यहां पर चलो भाई हम कर लेते हैं पे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने एक और पेज खुलकर आएगा। अब आपको यहां पर अपने क्रेडिट कार्ड के जो है डिटेल्स को फिलअप करना है, जैसे कि आपका कार्ड नंबर क्या है, एक्सपायरी मंथ और ईयर क्या है। उसके बाद जो भी कार्ड होल्डर का नाम है कार्ड पे लिखा रहता है उस नाम को एंटर कर लेंगे और जो भी कार्ड के पीछे तीन नंबर लिखे होते हैं सीवीवी नंबर, उसको आप एंटर कर लेंगे। और यहाँ पर नीचे एक बॉक्स है, इसको आप टिक कर लेना और यहाँ पर आपको क्लिक करना है टोटल पे पैंतीस हजार दो सौ बयासी रुपए।
रुपए। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई हमने तो यहाँ पर पैंतीस हजार ट्रांसफर करे हैं, तो भाई दो सौ बयासी रुपए हमारे यहाँ पर फालतू क्यों लग रहे हैं? तो भाई ये जो दो सौ बयासी रुपए आपके लग रहे हैं ना, वो भी मैं अभी आपको free करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आपको सिंपली जो है टोटल पे पैंतीस हजार दो सौ बयासी के ऊपर क्लिक करना है। पे करते ही यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। वेट आप जैसे करेंगे ना, अब आपके क्रेडिट कार्ड के साथ में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा बैंक की तरफ से, उस ओटीपी को आपको डालना होगा। तो गाइज हम यहाँ पर थोड़ा सा वेट करते हैं और देखिएगा हमारे पास पेज आ चुका है भाई ओटीपी के लिए। तो यार अभी हमने ओटीपी को यहाँ पर फिलअप कर दिया है। अब हम करेंगे कंफर्म। जैसे आप कंफर्म करते हैं ना, अब यहाँ पर आपका जो है पेमेंट जो है प्रोसेस में जाएगा। अब यहाँ पर उसके बाद आपका पेमेंट जो है सक्सेसफुली कंफर्म हो जाएगा। और गाइज यहाँ पर बिल्कुल भी आपको जल्दबाजी नहीं करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट करेंगे। अब आप देख पाएंगे यहाँ पर हमें ना दो टाइप्स के कैशबैक मिलते हैं। सबसे पहला कैशबैक है भाई दो सौ बयासी रुपए का। जैसे मैंने आपको बताया था ना स्टार्टिंग में कि एकदम free है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमने एक्स्ट्रा दिया था ना पैंतीस हजार के ऊपर पैसा, तो भाई उसके बदले हमें यहाँ पर कैशबैक मिल चुका है दो सौ बयासी रुपए का। अभी मैं आपको बताऊंगा वो कैसे मिलेगा, कैसे आप उसका यूज करोगे, ठीक है। और उसके अलावा यहाँ पर दूसरा कैशबैक मिलता है भाई स्क्रैच कार्ड, कैशबैक कार्ड। तो यहाँ पर आपको कैशबैक कार्ड के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद भाई इस तरीके से ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर ना आपको पुल करना है, यानी कि आपको इसको नीचे करना है। जैसे आप इसको नीचे खींचेंगे ना, आपका स्क्रैच कार्ड ऑटोमेटिकली स्क्रैच हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा मैंने स्क्रैच किया और यहाँ पर देखिएगा पंद्रह रुपए का भाई हमें यहाँ पर जो है कैशबैक मिल चुका है, जो कि हमारा एक्स्ट्रा मिला है। चलिए अभी हमें क्लिक करना है यहाँ पर जो है गो टू होम। अब दोस्तों आपको यहाँ पर चेक करना है कि जो भी आपने पेमेंट ट्रांसफर करी थी अभी उसका क्या स्टेटस है। तो आप नीचे देखेंगे आपको एक प्रोफाइल का आइकन नजर आएगा, आपको सिंपली यहाँ पर जो है क्लिक कर लेना है। तो अभी यार जो भी हमने यहाँ पर लेन देन करी थी उसका हमें डिटेल मिलेगा माई ट्रांजेक्शन के ऊपर, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो अभी दोस्तों यहाँ पर दिखा रहा है भाई कि पेमेंट अभी हमारा अभी प्रोसेसिंग में है। तो अगर आप डिटेल्स देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर जो है मोर डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना होगा। अब जो भी आपने यहाँ पर पेमेंट करी थी उसकी पूरी की पूरी भाई डिटेल्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। चाहे तो आप यहाँ पर जो है अपना इनवॉइस और रिसिप्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए भाई हम ना अभी एक काम करते हैं, थोड़ा सा हम वेट करते हैं कुछ टाइम का और देखते हैं भाई कब तक ये पैसा ट्रांसफर हो पाता है। अब यार दोस्तों मैं आपको पहले प्रूफ दिखा देता हूं कि यहाँ पर हमें ट्रांसफर करने में कितना टाइम लगा, ताकि आपको पूरी चीजें पता हो। तो यहां पर आप देखेंगे कि अभी हमने सत्रह तारीख में तीन बजकर सत्ताईस मिनट में दोपहर में पीएम में ट्रांसफर किया था अपने क्रेडिट कार्ड से अपने बैंक अकाउंट में पैंतीस हजार दो सौ बयासी रुपए का पेमेंट। और अभी देखिएगा कुछ टाइम बाद ही हमें यहां पर एसएमएस आ चुका था भाई बैंक की तरफ से कि अठारह मई में, यानी कि अठारह तारीख को अगले दिन ही सुबह चार बजे, यानी कि आप बारह घंटे के अंदर ही अंदर हमारा जो पैसा है हमारे बैंक अकाउंट में भाई ट्रांसफर हो चुका था। और सबसे कमाल की बात ये देखो कि पैंतीस हजार में हमें मिले हैं, लेकिन हमने ट्रांसफर किया था पैंतीस हजार दो सौ बयासी रुपए का। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई दो सौ बयासी रुपए तो हमने यहां पर जो है एक्स्ट्रा पे करे, तो भाई कैसे ये free हुआ? तो देखो गाइस यहां पर अब आपको जाना है housing ऐप में। जब आप housing ऐप में जाएंगे ना तो आप देखना जब आपका पेमेंट सक्सेसफुली ट्रांसफर हो जाएगा, आपके अकाउंट में जब आ जाएगा पैसा, उसके बाद ही कैशबैक आपको मिलेगा, ठीक है। तो यहां पर आप देखो सबसे ऊपर 297 का कैशबैक अभी हमारा जो है वॉलेट के ऊपर है, हम क्लिक करेंगे और यहां पर आप देखो पंद्रह रुपए का हमें इंस्टेंट वहां पर कैशबैक मिल चुका था और जो ऑफर हमें मिला भाई वो दो सौ बयासी रुपए हमें वापस मिल चुका है। और ये आपको तब मिलता है जब पैसा आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। इस बात का आपको खासकर ध्यान रखना है। अब आप इसका यूज कैसे करेंगे, अब मान के चलो कि आपको अगली बार जो है अपने क्रेडिट कार्ड से पैसे को ट्रांसफर करना बैंक अकाउंट में, तो गाइस ये पैसा जो है ना उस टाइम पे एडजस्ट होगा। अब मान के चलो आपने पंद्रह हजार रुपए ट्रांसफर करने हैं तो पंद्रह हजार में से ये लेस हो जाएगा ये वाला अमाउंट और ये आपका एडजस्ट हो जाएगा इजीली। तो यार दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से अपने क्रेडिट कार्ड से बैंक अकाउंट में पैसे को ट्रांसफर कर पाएंगे। आपको video कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और गाइस video को लाइक कर दिया करो, because videos बनाने में बहुत ज्यादा मेहनत लगती है और हो सके तो इस video को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना है, जिनको ना क्रेडिट कार्ड से पैसे निकालना है भाई अपने बैंक अकाउंट में, उनको तो आप जरूरी इस video को शेयर कर देना।